हेलो गाईज थोड़ा स्वागत है मेरे यूटूब चैनल ते अज जसी पढ़ांगे जिमेक यसी पिछली वीडियो दे विच गुरु नानक देव जी बारे पढ़ेया ते अज जसी पढ़ांगे सिखांदे दुझे गुरु गुरु अंगदेव जी बारे ता गुरु सर विखे एक पेंड माता दी सराई विखे एक वपारी सन उना दा व्या बीबी खीवी पुत्री देवी चंदनाल होया जीना दी कुखों आप दे दो पुत्रा दासू अते दत्तू वते एक पुत्री अमरो दा जनम होया ते असी जी में देख साग देया कि उना दा जनम किते होया पंद्रा सो चार इस्वी नू मत्ते दी सराई सराई जीना जीला की जिला अजगल मुक्त सरवेच या ते उना दे माता दा नाम सी दयक और ते पिता पाई फेरू पत्नी बीबी खीवी स्पुत्तर अते स्पुत्री उना दे दो स्पुत्तर सान अते एक पुत्री जे दाक्तू अते दासू ते स्पुत्री अमरो गुर्गद्दी तो उना नू गुर्गद्दी कदों होया ते उना दी स्पुत्री अमरो गुर्गद्धी ओनानु 159 ताली तो 159 जमला की 159 ताली विच ओ गुर्गद्धी उत्ते बैठे सन खोज ओनाने गुर्मुखी लिपी जड़ी की अजगालापा बार्त देया उधी उनाने खोज कीती की ते ओनाने की शुरू कीता सी मल अखाणा रचना पाई बाले वाली जनमसाखी गुरु नानक देवजी दी जीवनी शेहर स्थापित कीता खडूर सहब अजगाल तरंतान ओदो उनु खडूर सहब केहा जाना सी की जीनु की अजगाल आपा तरंतान कह रहे हैं समय दे मुगल बाश्या ओदो उना दे समकालीन समय दे बादशा कौन सी गे मुगल बाश्या हिमायू अते शेडशा सूरी उत्तरा दिकाली उना तो बाद गुरु गद्दी चे कौन बैठा है गुरु अमदास जी ते ओ जोती जोत कदो समाई खडूर सहीब विखे पंदरा खडूर सहीब जीना ने उना ने जीना दी स्थापना कीती सी जले शेयर दी ओ थे ओख जोती जोत समाई खडूरु जी ने गुरु मुखी लिपी दी काड़ कड़ी उना ने गुरु नानक देव जी वल्लो अरंबी पैंती अखरी पट्टी नू नमा रूप अते करम दिता अते इसनों होर ज्यादा शुद अते विस्तरिक कीता एही कारजी सिखी दिया पवित्तर रचनामा दा मोड़ बढ़िया उनाने सिखानों एक वक्री लिखती पाशा बक्षी जोकी हिंदु आते मुसल्माना नालो वल्लो वर्ती जांदी पाशा तो काफी वक्री सी इसे कान सिखा वेच एक वक्री कौम होंदा पावी उजागर होया गुरु जी सरीरिक तंद रोस्ती दे इसले आमने मल खाडे दी प्रम प्राश शुरू पिती उनाने पाई बाला जी कोलो जो गुरु नाने देव जी नाल उना दिया उदासिया विले वी सान तो प्रथम गुरु द जीवन बारे ताथ इकठी कीते अते गुरु नाने देव जीवन ते अधारित पहली जनम साखी लिखी इसनो पाई बाले वाली जनम साखी भी आख दी हन। गई तान्वा थोड़ा ते असी अगली विडियो वेचे गुरु अमर दास जी बारे जानकारी लमांगी।